नमस्कार, मेरा नाम सूरज है और आप देख रहे हैं The Followup. शुक्रवार की सुबह तकरीबन पांच बजे राजधानी ranchi में अलसाए लोगों का सामना ईडी की ताबड़तोड़ छापेमारी की सुर्खियों से हुआ। आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के सरकारी आवास सहित सत्ता के करीबी लोगों से जुड़े 20 ठिकानों पर ईडी की छापेमारी जारी है। ये कार्रवाई jharkhand, बिहार, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली के 20 ठिकानों पर जारी है। ईडी की अलग-अलग टीमों ने ranchi, खूंटी, जयपुर, फरीदाबाद, गुरुग्राम, कोलकाता, मुजफ्फरपुर और दिल्ली में एक साथ छापा मारा। सूचना है कि कारोबारी अमित अग्रवाल के भी कई ठिकानों पर ईडी की टीम ने छापेमारी की है। गौरतलब है कि अमित अग्रवाल मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के करीबी बताए जाते हैं। कहा जा रहा है कि ईडी ने यह कार्रवाई अवैध खनन से जुड़े मामलों में की है। ranchi में आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के सरकारी आवास सहित कांकी रोड के चांदनी चौक स्थित पंचवटी रेसिडेंसी के ब्लॉक नंबर 9, लालपुर के हरिओम टावर स्थित नई बिल्डिंग और बरियातू के पल्स हॉस्पिटल में भी छापेमारी की गई है। खूंटी में भी ईडी की छापेमारी जारी है। चलिए अब सिलसिलेवार ढंग से समझते हैं कि पूजा सिंघल के खिलाफ ईडी की यह कार्रवाई क्यों हो रही है। सबसे पहला मामला खूंटी में मनरेगा के 18.6 करोड़ रुपए के गबन से जुड़ा है। जून 2020 में ईडी ने मनरेगा में घोटाला को लेकर खूंटी जिले के तत्कालीन जूनियर इंजीनियर राम विनोद प्रसाद सिन्हा को गिरफ्तार किया था। उन पर जिले में मनरेगा के 18.6 करोड़ रुपए के गबन करने का आरोप था। ईडी की पूछताछ में जूनियर इंजीनियर ने कई नौकरशाहों का नाम लिया था, जिनमें एक नाम खूंटी की तत्कालीन उपायुक्त पूजा सिंघल का भी था। राम विनोद प्रसाद सिन्हा ने ईडी को बताया था कि कमीशन की राशि डीसी ऑफिस भी पहुंचाई जाती थी। इस मामले में पूजा सिंघल लंबे समय से ईडी की रडार पर थीं। दूसरा मामला चतरा जिले में दो एनजीओ को वित्तीय फायदा पहुंचाने से जुड़ा है। दरअसल अगस्त 2007 से जून 2008 तक पूजा सिंघल चतरा की उपायुक्त थीं। उन्होंने वेलफेयर पॉइंट और प्रेरणा निकेतन नाम के दो एनजीओ को मूली की खेती के लिए 6 करोड़ रुपए का भुगतान किया था, लेकिन मूली की खेती कभी हुई ही नहीं। इस राशि का किसके हित में इस्तेमाल हुआ, ये जांच का विषय है। पूजा सिंघल पर आरोप है कि पलामू की उपायुक्त रहते उन्होंने एक निजी mines company Kathautia coal mines को तिरासी एकड़ वनभूमि का आवंटन कर दिया। ये पूरा मामला अवैध खनन से जुड़ा हुआ है। इतना कुछ जान लेने के बाद अब यह भी समझ लीजिए कि पूजा सिंघल jharkhand में क्या हैसियत रखती हैं, उनका कितना प्रभाव है। सियासी गलियारों में चर्चा आम है कि आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल सत्ता की चहेती रही हैं। पूरे कार्यकाल के दौरान उनकी सत्ता के शीर्ष पर बैठे लोगों के साथ नजदीकी रही है, चाहे सरकार किसी भी पार्टी की रही हो। पूर्ववर्ती रघुवर दास कार्यकाल में भी पूजा सिंघल कई अहम पदों पर रहीं और मौजूदा हेमंत कार्यकाल में भी उनकी पांचों उंगलियां घी में हैं। पूजा सिंघल मौजूदा समय में jharkhand सरकार में खनन और भूविज्ञान विभाग की सचिव हैं। पूजा सिंघल उद्योग विभाग की भी सचिव हैं। सरकार की विशेष कृपा दृष्टि का आलम कहें या पूजा सिंघल की अद्भुत योग्यता, खनन और उद्योग विभाग के सचिव होने के साथ साथ वो जेएसएमडीसी की अध्यक्ष भी हैं।
खनन विभाग की सचिव और जेएसएमडीसी की अध्यक्ष होने को लेकर उनके खिलाफ jharkhand हाईकोर्ट में जनहित याचिका भी दाखिल की जा चुकी है। दरअसल जेएसएमडीसी से पारित आदेश का अपीलीय अधिकार खनन विभाग के सचिव के पास होता है। अब जबकि दोनों ही पदों पर एक ही व्यक्ति बैठा हो तो न्याय की उम्मीद कैसे की जा सकती है। इस बीच ताजा कार्रवाई से केवल पूजा सिंघल ही मुश्किलों में नहीं घिरी हैं, बल्कि पहले ही खनन पट्टा का लीज हासिल करने को लेकर पद गंवाने की कगार पर खड़े मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी चौतरफा घिरे हैं। दरअसल जिस खनन और उद्योग विभाग की पूजा सिंघल सचिव हैं, वे दोनों ही विभाग मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के पास हैं। अब आप समझ ही गए होंगे कि दुनिया का चक्र कैसा है, सब कुछ घुमा फिराकर एक ही जगह खत्म होता है। वैसे राजनीति में राजनेता ये जुमला विरोधियों के लिए खूब इस्तेमाल करते हैं कि सच कितना भी नीचे गड़ा हो बाहर आ ही जाता है। दिक्कत बस ये है कि ये बात कभी-कभी खुद पर भी लागू हो जाती है।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.